थोड़ा सा और जूम करता हूँ यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है two G, three G, four G, five G. तो फाइव जी ट्रांसमिटिंग यहाँ पर आपको दिखाई गई है और पांच पावर यूज़ की गई है।
कि यहाँ पर जैसे रिसीविंग
उसके साथ यहाँ पर दो स्पीकर आईसी, दो दो चार्जिंग आईसी, मतलब इतना बड़ा सर्किट बना रहे हैं। हालांकि दो स्पीकर आईसी कैसे, देखो पहले तो क्या होता था, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस कोयले, दस कोयले लगी हुई हैं।
एक दो रिसीवर में
तो आप देखिएगा वो है सिक्स थ्री सिक्स फाइव का सर्किट।
ज़्यादा मिला होगा। और अगर मैं।
I hope यही उम्मीद करूंगा कि आप मेरी मेहनत के लिए एक लाइक और एक कमेंट जरूर देंगे। और अगर आपको बहुत अच्छा पढ़ना है और अगर सीखना है इसी तरह फाइव जी नई सर्किट को, तो asiatelecom को ज्वाइन करना ना भूलें। सीट बुक कराएंगे। Thank you very much.
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
So hi my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों मेरा नाम है Devratn Agrawal और वही एनर्जी और वही स्पीड के साथ आज छोटे से वीडियो में एक बहुत ज़्यादा नॉलेज देने के लिए मैं फिर से आ गया हूँ। मेरी मेहनत और इस नॉलेज के लिए इस वीडियो पर एक लाइक और एक कमेंट तो बनता है और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Redmi Note 11 Pro में लगी हुई आईसी, क्योंकि लोग एक पावर की बात करते हैं, दो पावर की बात करते हैं, तीन पावर की बात करते हैं, मैं बात करूँगा चार चार पावर की। तो चार चार पावर की अगर दोस्तों मैं बात करूं यहाँ पर, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं इसकी मेन मेन आईसीओ के बारे में, जल्दी जल्दी से मैं आपको बता देता हूं क्योंकि मैं इस वीडियो को कम समय में ज़्यादा ज्ञान के साथ बनाना चाहता हूं। तो सबसे पहले अगर हम सीपीयू की बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर, तो सीपीयू यहाँ पर सिक्स एट लगा हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं यूएसबी थ्री पॉइंट ज़ीरो का सपोर्ट है। हालांकि इस फ़ोन में तो नहीं है क्योंकि इस फ़ोन में इसको एनसी रखा गया है, पर जब भी, भी नया ये अगर किसी दूसरे फ़ोन में आएगा तो वहाँ पर भी ये सपोर्ट दिया जाएगा, जो कि सी सी के साथ, जैसे हम बोलते हैं ना टाइप सी के साथ में फास्ट चार्जिंग, आपको फास्ट चार्जिंग तो मिल ही रहेगा। तो जैसे कि आपने देख नोटिस किया होगा कि टाइप सी के साथ आपको कुछ पिनें बहुत सारी एनसीज आ जाती हैं, पर वहाँ पर इस अगर ये लाइन दे दी तो वो एनसीज नहीं रहेंगी क्योंकि आर एस टी एस के साथ डाटा ट्रांसफ़र करना और भी ईजी हो जाएगा और फास्ट हो जाएगा। सो ये सिक्स एट है, जैसे कि आपको पता होगा सिक्स सेवन फोर जी के सी पी यू में अभी आते थे, अभी लेटेस्ट फाइव जी में एंटर कर गए हैं सिक्स एट। सो बेसिकली यहाँ पर सिक्स एट डबल सेवन ये आपको सी पी यू देखने को मिलेगा इसका। उसके साथ यहाँ पर आपको यू एफ एस देखने को मिलेगा, यू एफ एस का सपोर्ट है इसके साथ टू पॉइंट टू वर्जन के यहाँ पर यू एफ एस आपको देखने को मिलेगा। उसके साथ अब हम यहाँ पे पावर की बात करेंगे तो यहाँ पर पावर आप देखिएगा और यहाँ पर सैमसंग की यू एफ एस लगी है दोस्तों। यहाँ पे पावर देखिएगा तो सबसे पहले यहाँ पर अगर इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करूँगा, देखिए सबसे पहले यहाँ पर जो आपको पहली बड़ी पावर देखने को मिलेगी, जिसके साथ एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस कॉइलें दस कॉइलें लगी हुई हैं। तो आप देखिएगा वो है सिक्स थ्री सिक्स फाइव का सर्किट। को ये Power IC आपको देखने को मिलेगी सिक्स थ्री सिक्स फाइव में। इस तरह की Power IC यहाँ पर यूज़ की जा रही है। अब इसके साथ अगर मैं थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दूँ तो यहाँ पे वी प्रोसेसर, मतलब जो आपकी प्रोसेसर की लाइन है जो सीपीयू को जाती है, जिसको हम बक कॉइल के साथ भेजते हैं, और यहाँ पर एम्पियर हाई होता है, वोल्टेज को लो होता है। खैर ऐसे करके एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस कॉइलों का यूज़ किया गया है, जिसमें कुछ बक कॉइल है, कुछ हाई एलडीओ, कुछ लोअर एलडीओ, और भी बहुत सारी चीज़ें जो आपको क्लास में आने के बाद ही पता चलेगा। हालांकि यहाँ पर आपको दी हुई है। सो इसके साथ में भी बहुत सारी चीज़ दी हुई है, क्योंकि यहाँ पर पावर बहुत बड़ा है दोस्तों। अभी तो मैंने सिर्फ वन, वन को ही यूज़ किया हुआ है, आप नोटिस कीजिएगा, अभी तो मैंने सिर्फ वन को ही यूज़ किया है। और अगर मैं इस पावर को और यूज़ करूँगा, ये देखिए अभी मैंने फ़िलहाल वन को ही यूज़ किया है। अगर मैं इस पावर को और यूज़ करूँगा यहाँ पर, ये देखिए, तो ये पावर में आप देखिए दूसरे में आपको एलडीओ की यूनिट देखने को मिल रही है, ठीक है। तीसरे में अगर मैं बात करूंगा तो तीसरे में आपको चार्जिंग का आपको दिखाई दे रहा है, और चौथे में आप देखिए कंट्रोल आपको दिए हुए हैं, यहाँ पे कंट्रोल की सप्लाई है, P M I S P I protocol यहाँ पे दिए हुए हैं, और उसके साथ में कॉन्फ़िगरेशन पी एम आई यहाँ पर दिया हुआ है। ये आपका रजिस्टर लगा होना चाहिए, नहीं तो आपका फ़ोन ऑन नहीं होगा। यहाँ पर एक्स्ट्रा बक जो कि एक्स्ट्रा पीएम यहाँ पर ईएन की सप्लाई, एक्स्ट्रा जो बक अगर लगा होगा तो उसको ईएन की सप्लाई यहाँ पर पीएम के थ्रू यहाँ पर दी जा रही है। सो यहाँ पर कुछ टेस्ट सोर्सेज दिए जा रहे हैं, कंट्रोल आई पावर की होम की यहाँ पर दिया हुआ है। उसके साथ भी बहुत कुछ है जो कि मैं इस ऑडियो को, इस पावर को तो आपको पूरा एक्सप्लेन कर ही सकता हूँ, पर मुझे शॉर्ट वीडियो में, कम वीडियो में यार दोस्तों सारी आईसी बताना है। तो फिलहाल अभी बढ़ते हैं दूसरी आईसी में। सो दोस्तों आपने गिना एक पावर, अब दूसरी पावर की बात करते हैं यहाँ पर। तो दूसरी पावर आपको ये देखने को मिलेगी यहाँ पर, देखिए ये पावर में भी आपको एलडीओ की यहाँ पर यूनिट दिखाई दे रही है, और ये है सिक्स थ्री सिक्स जीरो। और अगर मैं यहाँ पर सिक्स थ्री सिक्स जीरो करूँ, देखिए अगर मैं यहाँ पर सिक्स थ्री सिक्स जीरो करूँ तो आपको यहाँ पर देखिए ये पावर देखने को मिलेगी। अगर मैं यहाँ पर सिक्स थ्री सिक्स जीरो करूँ तो आपको देखिए ये पावर देखने को मिलेगी। तो सेकंड पावर आपको यहाँ पे पी देखने को मिल रही है, सो ये भी सेकंड पावर है। अब थर्ड पावर की बात करते हैं तो एक पावर आपको यहाँ पर एक और मिल, मिल रहा है। यहाँ पर देखो दोस्तों ये छोटा सा पावर लगा हुआ है जो कि यहाँ पर बक के लिए लगा है, जो सीपीयू के लिए यहाँ पर यूज़ किया गया है। और ये Power IC का जो नंबर है सिक्स थ्री वन फाइव। और ये देखिए ये, ये Power IC दो लगी हुई हैं, जैसे आप देखिए एक ये जिसमें यहाँ पे तीन कॉइल यूज़ की गई हैं, और एक ये यहाँ पर, ये यहाँ पर भी आप देखिएगा, और दोनों Power IC का नंबर डिफरेंट है। जैसे कि फॉर एग्जांपल है, यहाँ पर आप Power IC का नंबर देखेंगे, यहाँ पर है six three one five O P. और अगर आप मैं यहाँ पर दिखाऊं, यहाँ पर इस Power IC का नंबर आपको यहाँ पर इस Power IC का नंबर है एफ पी। तो अगर मैं सिक्स थ्री वन फाइव दिखाऊं किस किस तरह का ये पावर दिखाई देने वाला है, तो यहाँ पर ये नंबर मैं एक्सप्लेन करता हूँ सिक्स थ्री वन फाइव, जैसे ओ पी, ये देखिए ये ओ पी आई सी आ गई है। तो आपको इस तरह की कुछ चपटी आईसी देखने को मिलेगी, जैसे डिस्प्ले आईसी अक्सर होती है। तो six three one five O P आपको ये देखने मिलेगा। तो ये दो लगी हुई हैं, तो ये चार पावर टोटल मिलकर ये सर्किट को बनाता है। अब हम बात करते हैं और इसमें क्या-क्या लगा हुआ है दोस्तों। देखिएगा, अगर मैं इसमें और बात करूं तो आपने देखा यहाँ पर चार Power IC का सर्किट है। एक बार मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूँ तो ये एक पावर, ये दो पावर, ये तीन पावर और ये चौथी पावर, चार पावर आईसियाँ यहाँ पर यूज़ की गई हैं। और चारों पावर आईसीओ को मैंने आपको अभी दिखाया किस तरह से वो दिखेंगे, उनके क्या नंबर हैं, इनकी डिटेलिंग के वीडियो भी आगे मैं बनाने वाला हूँ। अब मैं बात करता हूँ ये आईसी क्या लगी हुई है। तो दोस्तों इस आईसी के बारे में अगर मैं बात करूँगा यहाँ पर यू एट वाली, तो यहाँ पर ये तो हो गई है एक दो, सो बेसिकली एक दो तीन चार। अब देखिए अब यहाँ पर ये आईसी क्या लगी हुई है, सो जैसे एपीटी मॉड्यूलेटर आईसी होती है ना, उसी तरह से भी एक और पावर यहाँ पर लगाया गया है मॉड्यूलेटर के लिए। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पीए लिखा हुआ है, मतलब पावर एम्पलीफायर। और यहाँ पर ये जो आईसी है, यहाँ पर भी इन्होंने एक, एक पावर के थ्रू डाला गया है, जैसे सिक्स थ्री जीरो एट। अगर मैं आपको ये आईसी दिखाऊं सिक्स थ्री जीरो एट, नोटिस कीजिएगा, तो सिक्स थ्री जीरो एट हम यहाँ पर देखेंगे तो अगर मैं कहूँ पाँच पावर सिक्स थ्री जीरो एट, ये देखिए, तो यहाँ पर एक आईसी ये भी यूज़ की गई है यहाँ पर, तो एक आईसी इन्होंने ये भी यूज़ की गई है। तो टोटल अगर मैं बात करूँ पांच पावर लगाई हैं, फाइव पावर सर्किट। दोस्तों पांच Power IC का सर्किट है ये, ये पांच Power IC का सर्किट है। सो आप इमेज करो कि अभी आने वाले इंडस्ट्री में अगर आप अपडेट नहीं हुए तो आप इंडस्ट्री से बहुत पीछे हो जाओगे, और अपडेट होना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इमेज करो अगर आप अपडेट नहीं हुए तो आप इंडस्ट्री में बहुत पीछे हो जाओगे, और अपडेट होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अभी के सेटों में आने वाले हैं पाँच पावर का सर्किट। ठीक है, तो यहाँ पर आपने देख लिया पाँच पावर के साथ अब क्या लगा हुआ है। तो आप देख सकते हैं ये वीपीए की लाइन निकल रहा है, जिसको हम वोल्टेज फॉर पावर एम्पलीफायर बोलते हैं। अब इसके साथ में यहाँ पर आरएफ यूज़ किए गई है। दोस्तों ये जो आईसी है यहाँ पर इसका मेन आरएफ है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं ये आईसी, ये देखिए यहाँ पर मेन आरएफ आईसी लगी हुई है जो सिक्स वन नाइन जीरो एम है, जिसको अगर मैं यहाँ पर दिखाऊं सिक्स वन नाइन जीरो एम तो ये आपको आरएफ कैसा दिखाई देगा, क्योंकि ये वीडियो केवल आईसी को ही डेडिकेट है। सो यहाँ पर M T six one nine zero M. तो बेसिकली ये आईसी आपको इस तरह का आईसी दिखाई देने वाला है, ये इसका आरएफ आईसी है। अब अगर मैं बात करूं यहाँ पर, इसमें दोस्तों बहुत सारी पीएफओ लगी हुई हैं जो कि मैं एक्सप्लेन करूंगा। यहाँ ये भी पीएफओ आईसी लगी हुई है और उसके साथ अब इसमें और आपको अगर मैं बताऊं यहाँ पर देखिए दोस्तों एक आईसी ये भी लगी हुई है। तो मैं इसकी छोटी छोटी आईसीओ को एक्सप्लेन कर रहा हूँ यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये कैमरा का एक कैमरा की आईसी लगी हुई है जो कैमरा के वोल्टेज को रेगुलेट कर रही है, तो यहाँ पे कैमरा आईसी लगी हुई है। और, और अगर मैं यहाँ पर आईसी के बारे में और बताऊँ, ये क्रिस्टल आईसी लगा हुआ है। चलिए अब इसको थोड़ा पीछे करते हैं और इसके पीछे का बोर्ड में आईसी देखते हैं। अच्छा देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बोला यहाँ पर कि यहाँ पर पांच पावर यूज़ की गई हैं, उसके साथ यहाँ पर दो स्पीकर आईसी, दो दो चार्जिंग आईसी, मतलब इतना बड़ा सर्किट बना रहे हैं। हालांकि दो स्पीकर आईसी कैसे, देखो पहले तो क्या होता था रिसीवर में आईसी नहीं होती थी, पर यहाँ पर रिसीवर में भी इन्होंने आईसी दे दी है। सो सबसे पहले स्पीकर आईसी दिखाते हैं, तो आप नोटिस कीजिएगा यहाँ पर देखिए, अगर मैं यहाँ पर दिखाऊं, देखिए तो यहाँ पर दो दो एक स्पीकर आईसी लगाई है, एक स्पीकर आईसी ये लगी है, ये देखिए स्पीकर पावर एम्पलीफायर, और एक स्पीकर ये भी लगा हुआ है, आप नोटिस कीजिएगा, ये देखिए तो ये भी लगा हुआ है। और ये जो है स्पीकर टू पावर एम्पलीफायर, तो दो दो पावर एम्पलीफायर दिए हैं। अब ये दोनों क्या काम कर रहे हैं, कौन सा स्पीकर नीचे जा रहा है ऊपर जा रहा है, तो ये सारी चीज़ पता करने के लिए नॉलेज तो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यार, है ना। फिलहाल मैं आईसी के आइडेंटिफिकेशन की बात कर रहा हूँ। एक चार्जिंग आईसी यहाँ पे लगी हुई है यू फाइव फाइव जीरो वन, और इस आईसी का जो नंबर है एस सी एट फाइव फाइव, जिसका मैं डाटा शीट लोगों को दे रहा हूँ अपने ग्रुप में। अगर आपको चाहिए तो आप मुझसे को मिलने वाली है दो, दो चार्जिंग आईसी ये आपको मिलने वाली है आपके बोर्ड में। आप फोटो खींच लीजिए और फोटो खींचने से आपको फ़ायदा मिल जाएगा। अब इसके बाद में और अगर मैं इसमें बताऊं तो एक ये लगी है, एक ये लगी है, ये भी हम बात करेंगे यहाँ पर। तो ये भी हमारी आपकी दो पावर आईसी में ये दो चार्जिंग आईसी लगी है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे दो बैटरी कनेक्टर है। इससे पहले वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया था प्राइमरी बैटरी कनेक्टर और सेकेंडरी बैटरी कनेक्टर, आप वो वाला वीडियो जरूर देख लेना। उसके साथ में और बात करेंगे तो यहाँ पर आपको देखिए पीएफओ मिलेंगे, तो यहाँ पे four G five G P F O मिलेगा। तो इसको डबल टिक करूँगा तो यहाँ पर ये आपको दिखाई दे रहा है। थोड़ा सा मैं जूम करता हूँ, ये देखिए थोड़ा सा और जूम करता हूँ यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है two G, three G, four G, five G. तो फाइव जी ट्रांसमिटिंग यहाँ पर आपको दिखाई गई है। और जैसे रिसीविंग और आपको ट्रांसमिटिंग यहाँ पर बताया गया है। तो ये एक पावर एम्पलीफायर लगा हुआ है जो हमारे यहाँ पे दो एंटीना दिए हुए हैं इसी के साथ में, तो एक 4G और एक 5G, दो अलग अलग एंटीना दे दिए हैं यहाँ पर। सो एक लो बैंड और एक हाई बैंड जिस एंटीना को बोलते हैं, तो आप कह सकते हैं लो बैंड आपके 4G के लिए हो सकता है और हाई बैंड आपके 5G के लिए हो सकता है। देखिए यहाँ पर दो बैंड दिए हुए हैं, दो एंटीना सॉकेट दिए हुए हैं इस आईसी में। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो आपको दो एंटीना सॉकेट, मतलब दो आरएफ केबल के थ्रू यहाँ पर डाला गया है, दो आरएफ आरएफ केबल के थ्रू यहाँ पर डाला गया है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं दो दो एंटीना सॉकेट हैं। चलिए वाईफाई की बात करते हैं। देखिए वाईफाई आईसी ये लगी हुई है, यहाँ पर एमडी का लगा हुआ है सिक्स सिक्स थ्री फाइव। ये इसका वाईफाई जीपीएस एक कंप्लीट पैकेज है यहाँ पर, ये इसका। और ये इसमें एनएफसी नहीं है दोस्तों, एनएफसी अलग एक आईसीओ में होती है, तो एनएफसी वाईफाई में ऐड नहीं होती है। सो सिक्स सिक्स तो नंबर है इसका वाईफाई का। तो अगर मैं थोड़ा जूम कर लूँ सिक्स सिक्स थ्री फाइव, तो मैं इस नंबर के साथ में आपको ये भी दिखाता हूँ ये आईसी कौन सी है। तो M T six six three five, ये देखिए, या ये आईसी आपको देखने को मिलेगी। ये देखिए, सो ये वाईफाई आईसी आपको यहाँ पर इस ये वाली आईसी देखने को मिलेगी। सो आ, इसके अलावा अगर मैं आपको फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ, अगर कोई छोटी छोटी आईसी छूट गई है मेरे से तो उस आईसी को भी मैं ले लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, और पर्टिकुलर हर आईसी में क्लिक करके मैं आपको बताता हूँ कौन सी आईसी क्या है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये स्पीकर एक सिंगल स्पीकर पी है, यहाँ पर ये सेकंड स्पीकर पी है, दो दो स्पीकर पी लगा हुआ है। अब दोनों काई के लिए लगा हुआ है, मैंने फिर से मैं बता रहा हूँ, मैं सिर्फ आईसी बता रहा हूँ, मैं ये नहीं बता रहा कौन सा ऊपर है कौन सा नीचे है या दोनों नीचे हैं, ये मैं अलग किसी वीडियो में बताऊँगा। उसके साथ में एक चार्जिंग आईसी ये, उसके साथ में एक चार्जिंग आईसी ये, और इसके बाद में अगर मैं बात करूँ यहाँ पर एक छोटी सी आईसी ये लगी हुई है, तो ये यूएसबी स्विचिंग आईसी है, ठीक है। और उसके साथ में अगर हम बात करेंगे ये सीपीयू है, और ये जो आईसी लगी है दोस्तों, इस आईसी को अगर मैं क्लिक करूंगा, जैसे कि मैंने बोला आपसे कि एनएफसी आईसी यूज़ होती है, सो फिलहाल मैं इस आईसी को देखूंगा, ये आईसी मेरी कौन सी आईसी है। तो यहाँ पर जो मेरी आईसी है ये आपका सेंसर आईसी है, जिसमें आपका एस्केलेर एस्केलरेशन सेंसर और जायरो सेंसर, जिसमें आपका एस्केलरेशन और जायरो सेंसर दिया हुआ है। और अगर मैं बात करूंगा ये आपकी एनएफसी आईसी दी हुई है, सो देखिए यहाँ पर एनएफसी के आपको सप्लाई मिलेगी, तो ये एनएफसी आईसी है इसके साथ। और ये आपकी सारी की सारी नेटवर्क की आईसी है, जिसमें ये पीएफओ दिए हुए हैं, अलग अलग पीएफओ अलग अलग नेटवर्क के mid band, high band, low band के लिए अलग अलग पीएफओ यहाँ पर एम्पलीफिकेशन के लिए दिए हुए हैं। उसके साथ में अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, यहाँ तो सारी आईसी मैंने कंप्लीट कर ली है। और अगर मैं नीचे में आईसी की बात करूँ, तो ये आपका क्रिस्टल दिया हुआ है, 26 मेगाहर्ट्ज़ का क्रिस्टल है। यहाँ पे आपकी ये आपकी ये आरएफ दिया हुआ है, ये मेन पावर है। ये जो छोटी आईसी दी है दोस्तों, ये आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, तो मैं ये आईसी को भी थोड़ा सा बता देता हूँ कि छोटी आईसी यहाँ पर क्या काम कर रही है। सो देखिए यहाँ पर इसका कोई नाम नहीं लिखा हुआ है, बट ये एक कैमरा एलडीओ आईसी है, क्योंकि इससे कैमरा के निकलने वाले वोल्टेज निकल रहे हैं। सो इस तरह से कैमरा एलडीओ आईसी है। और उसके बाद में जैसे मैंने बताया छोटी छोटी Power IC दी है, तो एक पावर ये है, एक पावर ये है, एक पावर ये है, एक पावर ये है। सो एक दो तीन चार, और एक पावर ये भी है जो नेटवर्क के पावर के लिए बना रहा है बेसिकली, अगर मैं यहाँ बात करूँ। सो टोटल ये वीडियो ऐसा बोलता जाऊंगा तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और वीडियो में आपको नॉलेज बहुत ज़्यादा मिला होगा। आई होप, यही उम्मीद करूंगा कि आप मेरी मेहनत के लिए एक लाइक और एक कमेंट जरूर देंगे। और अगर आपको बहुत अच्छा पढ़ना है और अगर सीखना है इसी तरह फाइव जी नई सर्किट को, तो asiatelecom को ज्वाइन करना ना भूलें। सीट बुक कराएंगे। Thank you very much.
से थर्मिस्टर अभी तक कोई YouTube में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये। जी। तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं।
सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। Thank you दोस्तों।